गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और ओनली सक्सेस के इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और डेली का THE HINDU QUIZ सेगमेंट में जो हम लोग डेली डिस्कस करते हैं हिंदू newspaper के बाद में, वो हम लोग आज जनवरी 24 का डिस्कस करने वाले हैं। जल्दी से आप लोग इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए, जिससे कि हमारा और हमारी टीम का पूरा मोटिवेशन बना रहे, जिससे कि अच्छे अच्छे कंटेंट आप लोगों को डेली डेली हम लोग बना के देते रहें। और इसके बाद में एक चीज़ और आप लोगों को बता दूं, जो भी हमारे नए व्यूअर्स हैं, कि हम लोग डेली हिंदू newspaper का रिव्यू करते हैं सुबह, मतलब जैसे डे टू डे रिव्यू करते हैं। उसके बाद में उसमें English vocabulary डिस्कस करते हैं डेली, जो भी हिंदू newspaper का होता है, और उसमें से जो भी इम्पोर्टेंट current affairs रहता है वो हम लोग क्विज के फॉर्मेट में यहाँ पे अलग से वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो आप लोग बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, आप लोगों को एक भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो newspaper का है वो मिस नहीं होने वाला है। और दूसरा रिव्यू आप लोग ज़रूर देखिए, क्योंकि बहुत सी इन्फॉर्मेशन उसमें रहती है, हम लोग डिस्कस करते हैं editorial में, और तरह तरह की इन्फॉर्मेशन रहती है, वो सारी क्विज़ में डिस्कस करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो आप लोग ज़रूर देखिए उसको, और जिसका रिव्यू का लिंक मैं ऊपर आई बटन पे दे दूँगा, तो आप लोग उसको क्लिक करके उस रिव्यू का भी बटन वो आप एनालिसिस देख सकते हैं। और चलिए शुरू करते हैं। इस सीरीज़ में बहुत ज़्यादा वीडियो को लंबा ना बनाते हुए हम लोग फटाफट इसको निपटा लेते हैं। हमारा जो पहला आज का क्विज सेगमेंट में पहला जो क्वेश्चन है वो है on one thousand birth anniversary of which Vaishnavite saint Statue of Equality, basically Statue of Equality is being installed near Hyderabad. मतलब जो स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी है वो हैदराबाद के पास किस वैष्णवाइट सेंट के नाम पे रखी जा रही है, याद में वहाँ पे एक स्टैचू बनाई जा रही है जिसका नाम स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी है। तो उसका राइट आंसर श्री रामानुज होगा। इनका एक हज़ारवीं बर्थ एनिवर्सरी है, तो उसी के उपलक्ष्य में इनका जो स्टैचू है वहाँ बनाई जा रही है, और इसको स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी भी बोलते हैं। अच्छा, ये भी है कि मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को इस पूरा जो भी क्विज सेगमेंट है इसको बाइलिंगुअल में आप लोगों को बताता चलूँ। क्वेश्चन तो English में ज़रूर है, लेकिन आप लोग बेफिक्र रहिए, आप लोगों को आ, हिंदी में भी मैं इसको बताता रहता हूँ, जिससे कि कहीं कोई भी कन्फ्यूज़न ना रह जाए। कभी-कभी कोई टाइपिंग मिस्टेक की वजह से भी कन्फ्यूज़न हो सकता है, कभी किसी और वजह से लैंग्वेज बैरियर नहीं होना चाहिए किसी भी तरीके से। अगर आप हिंदी में समझते हैं तो आप हिंदी में भी मैं समझाने की कोशिश पूरी करता हूँ, अगर आप English में समझते हैं तो मैं English में भी पूरा समझाने की कोशिश करता हूँ। बस आ, मेरा प्रयास ये है कि आप लोगों को अच्छे से अच्छा कंटेंट कम से कम समय में दिया जा सके। बस आप लोग थोड़ा सा आ, हमें थोड़ा मोटिवेट रखिए, और बस इसको अच्छे से हमारा मोटिवेशन रहेगा तो कंटेंट भी अच्छे अच्छे बनते रहेंगे। चलिए, इसका पहले वाले का राइट आंसर होगा श्री रामानुज। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आप लोग इसको ज़रूर याद रखिए।
अगला जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, रिसेंटली जो आईएमएफ है उसने इंडिया की जीडीपी है 2021 और 22 में क्या एस्टिमेट किया हुआ है। ठीक है, तो आईएमएफ का अलग रहता है, आरबीआई का अलग रहता है, तो दोनों का अलग-अलग प्रोडिक्शन रहता है इंडिया की जीडीपी का। तो यहाँ आईएमएफ का पूछा है तो इसका राइट आंसर 9.5 होगा। तो आज बेसिकली आर्टिकल में इसे पूछा गया था तो वहीं से लिया हुआ है। तो बेसिकली क्वेश्चन यही है कि what is the estimate of IMF on Indian GDP for the year 2021-2022। तो राइट आंसर विल बी 9.5%। अगला जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये आते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है, ये मतलब मुझे बड़ा थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन यूनिक भी लगी इसलिए मैंने इस पर क्वेश्चन बना दिया। आप लोग भी इसको थोड़ा सा अच्छे से रिमाइंड करते ज़रूर रहिए। Recently hologram image of Netaji Subhash Chandra Bose has been unveiled at India Gate, whose statue was installed at this place till it was removed in 1968. मतलब क्वेश्चन में ये है कि अभी आपने देखा होगा ट्वेंटी थर्ड को जो पराक्रम दिवस था, कल हम लोगों ने क्विज में कवर किया था, उसमें नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एक होलोग्राम इमेज का अनावरण किया गया था। अनवेल्ड मतलब अनावरण रहता है इंडिया गेट पे। तो यहाँ पे क्वेश्चन में बस यही पूछा गया है कि इस जगह पे 1968 तक किसकी इमेज मूर्ति यहाँ पे बनी हुई थी, क्योंकि 1968 में इनकी मूर्ति हटा दी गई थी। तो पूछा गया है कि 1968 तक इसी जगह पे किसकी मूर्ति थी। तो इसका right answer King George five है। ये बहुत ही यूनिक मुझे भी लगा, तो आप लोग इसको थोड़ा सा ध्यान दे दीजिए, हो सकता है आपको इसका, क्योंकि सुभाष चंद्र बोस जी की यहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है भी, तो हो सकता है आप लोगों के काम की वो न्यूज़ में मिल भी जाए आपको एग्जाम में। तो इसका राइट आंसर होगा किंग जॉर्ज फाइव। तो इनकी 1968 तक यहाँ पे स्टैचू बनी हुई थी, फिर 1968 में इनकी स्टैचू हटा दी गई, उसी सेम जगह पे यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस का होलोग्राम इमेज का अनावरण किया गया है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये भी आज के पेपर में ही था, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Recently an award named Aapda Prabandhan Puraskar has been announced in the name of which great freedom fighter. मतलब ये है कि अभी आपदा प्रबंधन पुरस्कार जो है किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पे रखा गया है। तो इसका राइट आंसर होगा सुभाष चंद्र बोस। तो इसका पूरा नाम है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार, इसका ये पूरा नाम है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर सुभाष चंद्र बोस होगा। ये बेसिकली आपदा डिज़ास्टर से रिलेटेड है पुरस्कार, तो डिज़ास्टर की फील्ड में जो जो भी पुरस्कार दिए जाएंगे वो सुभाष चंद्र बोस के नाम पे पुरस्कार बना दिया गया है।
चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा देखिए, ऊपर हम लोग डिस्कस कर रहे थे आरबीआई का जीडीपी और आईएमएफ का जीडीपी दोनों अलग रहता है। तो यहाँ पे question, what is the estimate of RBI on Indian GDP for the year 2021-2022। तो बेसिकली इसमें सवाल यही है कि 2021-2022 के लिए आरबीआई ने जीडीपी क्या प्रेडिक्ट की है इंडिया की, तो उसका राइट आंसर 9.2 होगा। और ऊपर जो है, जो आईएमएफ का है वो 9.5 है परसेंट, आरबीआई का है 9.2%। बस इसमें कंफ्यूज मत होइए और ये इंपॉर्टेंट है, किसी भी सवाल में एग्ज़ाम में पूछ सकते हैं, इसलिए मैंने इसमें MCQ बना दिया है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही इस सीरीज़ में, और कल फिर हम लोग नए रिव्यू और नई सीरीज़, क्विज सीरीज़ में मिलेंगे। और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसको प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए, जिससे कि हमें और अच्छा कंटेंट बनाने में मोटिवेशन मिलती रहे। Thank you so much.